साथियों, आपका MP exam fighter YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि वर्ग एक का एग्ज़ाम अगस्त में प्रारंभ होने वाले हैं। उसी के संदर्भ में हम वर्ग एक हिंदी साहित्य को कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने PART-3 तक पढ़ लिया है, उसी के आगे अब हम PART-4 पढ़ेंगे। अभी इससे पहले हमने काव्य भाषा के रूप में अवधी का उदय और विकास पढ़ा। उसमें हमने विभिन्न प्रकार के जो उसके कवि हैं उनकी रचना और उनके रचना काल और उनके डिस्क्रिप्शन में हमने सारी चीज़ें पढ़ी तथा साथ ही में हमने सूफी कवियों के बारे में भी पढ़ा है। अगर अभी आपने वीडियो को नहीं देखा है तो पहले उन वीडियो को देखिए, जिससे आपको काफ़ी समझ में आएगा। चलिए अब हम आगे का स्टार्ट करते हैं, जहां हमने लास्ट टाइम में छोड़ा हुआ था। हमने अभी काव्य भाषा के रूप में अवधी का उदय और विकास कंप्लीट कर लिया है। अब हम काव्य भाषा के रूप में ब्रज भाषा का विकास पढ़ेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि जो हम विकास पढ़ रहे हैं, अवधी का विकास, ब्रज भाषा का विकास, इसका मतलब यह है कि जो काव्य लिखे गए हैं उसमें कई तरह की भाषाओं का प्रयोग किया गया है। तो अब हमने अवधी भाषा का विकास पढ़ लिया कि काव्य में अवधी का प्रयोग कहाँ कहाँ पर किया गया है। अब हमें यह पढ़ना है कि काव्य में ब्रज भाषा का विकास कहाँ कहाँ पर हुआ है। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मध्यकाल में ब्रज भाषा का प्रयोग काव्य भाषा के रूप में प्रारंभ हुआ है, तो इसमें मुख्य रूप से कृष्ण भक्त कवियों ने सर्वप्रथम ब्रज भाषा का प्रयोग किया है। तो हमसे यह पूछा जा सकता है कि बताइए ब्रज भाषा का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया है। तो इसका हमारा उत्तर हो जाता है कि मध्यकाल में कृष्ण भक्त कृष्ण भक्त कवियों ने सर्वप्रथम ब्रज भाषा का प्रयोग किया है। ठीक है, इसी के बाद हम देख लेते हैं कि अष्टछाप कवि कौन-कौन से हैं। हमसे यह भी पूछा जाता है कि अष्टछाप कवि कौन से हैं। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उसमें पूछा जाएगा कि इसमें से अष्टछाप कवि कौन से हैं, या फिर इस प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है कि अष्टछाप कवि कौन से नहीं हैं। तो सिंपल सी बात है कि हमें अष्टछाप कवियों के नामों को याद रखना है। तो अष्टछाप जो कवि हैं उसमें हमारे सूरदास जी सबसे पहले नंबर पे आ रहे हैं। सूरदास, नंददास, कुंभनदास, परमदास, गोविंद स्वामी जी, छीत स्वामी जी, चतुर्भुज दास और कृष्णदास, ये सभी, इन सभी कवियों को अष्टछाप, अष्टछाप कवि कहा जाता है। कौन-कौन से हैं वो हमने पढ़ लिए। अब इनकी हमें कुछ रचनाएं पढ़नी हैं। तो सूरदास की लिखी तीन रचनाएं उपलब्ध होती हैं। सूरदास जी की जो रचनाएं हैं वो सूरदास जी की रचनाएं हमारी कितनी हैं? सूरसागर, सबसे पहली रचना सूरसागर, सूरसुरावली, साहित्य लहरी। सूरसागर का सबसे महत्वपूर्ण अंश, जो सूरसागर है उसका सबसे महत्वपूर्ण अंग, सूरसागर का सबसे महत्वपूर्ण अंग भ्रमर गीत है। अगर हमसे पूछा जाता है कि बताइए सूरसागर का सबसे महत्वपूर्ण अंग, सबसे महत्वपूर्ण अंश कौन सा है, तो सबसे महत्वपूर्ण अंश हो जाता है हमारा भ्रमर गीत। कौन सा हो जाता है साथियों? भ्रमर गीत। नंददास ने भंवर गीत नामक काव्य ग्रंथ की रचना ब्रजभाषा में की है। यह भी एक फैक्ट है। नंददास जो हमारे अष्टछाप कवि हैं उनके बारे में बताया है कि नंददास ने भंवर गीत, नंददास ने भंवर गीत, अभी हमने पढ़ा सूरसागर जो था, सूरसागर का सबसे महत्वपूर्ण अंश कौन सा है? भ्रमर गीत। नंददास ने कौन सा है? भंवर गीत। ठीक है, कंफ्यूजन होता है, वो भ्रमर गीत था, ये भंवर गीत है। नामक काव्य ग्रंथ की रचना ब्रजभाषा में की है। उनकी ब्रजभाषा सूर की भांति उच्च कोटि की है। यह भी बताया गया है कि जो उनकी रचना है, जो सूरसागर की रचना की गई है, उसी प्रकार से नंददास ने भी भंवर गीत की जो रचना की है वह भी उच्च कोटि की है। इसलिए उनके संबंध में कहा गया है कि यह जो कवि हैं, कवि गड़िया और नंददास जड़िया। नंददास की भाषा में अनुप्रास्तिकता, काव्यात्मकता के लक्षण दिखाई दिए गए हैं। इसी के आगे हम देख लेते हैं कि रसखान जी की जो दो रचनाएं हैं, रसखान जी की जो रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं? सुजान और रसखान। प्रेम वाटिका ब्रज भाषा में ही उपलब्ध होती हैं। तो जो रसखान की दो रचनाएं हैं, सुजान रसखान और प्रेम वाटिका, ये आपको ये भी याद रखना है कि रसखान की कौन सी रचनाएं हैं। तो रसखान की दो रचनाएं हैं, सुजान रसखान और प्रेम वाटिका। यह भी किसमें? ब्रजभाषा में ही उपलब्ध हैं। इसके बाद हमें देख लेना है कि राधा वल्लभ संप्रदाय के प्रवर्तक गोस्वामी हित हरिवंश ने हित चौरासी, हित चौरासी की रचना ब्रजभाषा में की गई है। तो हम अभी काव्य भाषा जो पढ़ रहे हैं उसमें ब्रजभाषा का विकास पढ़ रहे हैं, तो इसी में हमको देखना है कि जो कवि दिए गए हैं उनकी रचनाएं पढ़नी है और उन्होंने जो रचनाएं की हैं वो किस भाषा में की हैं। अब इसी के साथ में हमें देखना है और बताया गया है हमें कि बिहारी, सतसई, घनानंद, कवित्त, रामचंद्रिका जैसे ग्रंथ भी रीतिकाल में ही लिखे गए हैं। इसी के साथ और हमें सारी चीज़ें पढ़ लेना है कि ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली है, पर अपने साहित्यिक समृद्धि के कारण मध्यकाल में यह भाषा के पद पर प्रतिष्ठित हो गई थी। सोलहवीं सदी तक यह भाषा संपूर्ण मध्य प्रदेश की साहित्यिक भाषा बन गई। ठीक है दोस्तों, हमको डिस्क्रिप्ट में पढ़ना है। अगर आप ओटी ओटी पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, इसलिए मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्ट में पढ़ा रहा हूँ। आपको इसके नोट्स मेरे telegram- चैनल पर मिल जाएंगे। जितने भी मैंने अभी तक वीडियो कंप्लीट किए हैं उसके आपको नोट्स telegram- चैनल पर मिल जाएंगे। telegram- की लिंक आपको मेरे यूट्यूब चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मिल जाएगी, कमेंट में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाके आप उसको सर्च कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद में हमें और देख लेना है क्या बताया गया है, और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वही हम देखेंगे। ठीक है, तो आप इन नोट्सों को आराम से पढ़ सकते हैं। डिस्क्रिप्ट में जो इम्पोर्टेंट होगा हम वही चीज़ों को पढ़ेंगे। तो ब्रजभाषा का क्षेत्र भी क्या होता रहा है दोस्तों, परिवर्तित होता रहा है। मध्यकाल में इसकी सीफा सीमाएं काफ़ी विस्तृत हो गई थी। यह पूर्व में बंगाल, असम, पश्चिम में गुजरात और कठियावाड़, दक्षिण में महाराष्ट्र और उत्तर में पंजाब तक फैल गई थी। आधुनिक काल तक आते आते ब्रजभाषा का क्षेत्र पुनः संकुचित हो गया। संकुचित मतलब होता है दोस्तों, संकुचित हो गई मतलब कि कम हो गया। जो इसका ब्रजभाषा का क्षेत्र है वो कम हो गया। अब ब्रजभाषा का क्षेत्र क्या हो गया था साथियों, मथुरा, अलीगढ़, आगरा, बुलंदशहर, एटा, फिरोजाबाद, बदायूं, बरेली, ये आपका ब्रजभाषा का क्षेत्र। हरियाणा के गुड़गांव जिले का पूर्वी भाग और राजस्थान में भरतपुर, धौलपुर, करौली, जयपुर का पूर्वी भाग तथा मध्य प्रदेश में ग्वालियर के पश्चिमी भाग में ब्रजभाषा बोली जाती है। ठीक है, तो हमें इस पॉइंट को अच्छे से देख लेना है कि जो हमारा ब्रजभाषा का जो क्षेत्र है वो कितना सा रह गया, ये इतना क्षेत्र हमारा रह गया। ठीक है, ये हमको अच्छे से पढ़ना है। इसी के बाद में ब्रजभाषा के प्रधान स्वरूप तीन हैं, पूर्वी, पश्चिमी, ब्रजभाषा के प्रधान स्वरूप तीन हैं, पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी। पूर्वी ब्रजभाषा का क्षेत्र भी आपसे पूछ सकते हैं कि बताइए ब्रजभाषा का पूर्वी जो क्षेत्र है उसमें कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं, तो मैनपुरी, एटा, बदायूं, बरेली। पश्चिमी क्षेत्र में कौन से आते हैं? मथुरा, आगरा, बुलंदशहर में ब्रजभाषा बोली जाती है। दक्षिणी क्षेत्र की बात करें तो भरतपुर, करौली, धौलपुर, पश्चिमी ग्वालियर और पूर्वी जयपुर का क्षेत्र ब्रजभाषा में आता है। इसी को अब हम डिस्क्रिप्ट में भी देख लेते हैं कि कौन-कौन से क्षेत्र हैं, कहाँ-कहाँ कौन सी बोलियाँ बोली जाती हैं। तो ब्रजभाषा की कुछ उपबोलियाँ भी हैं। ब्रजभाषा की कुछ क्या हैं, उपबोलियाँ हैं, स्थानीय रूप हैं, जैसे गांवबारी, ढोलपुरी, भरतपुरी, जादववाटी, सिकरवाड़ी, कठेरिया, डांगी, माथुरी। अब हम इनका क्षेत्र भी बताया गया है कि गांवबाड़ी कहाँ पर बोली जाती है, तो आगरा जिले के पूर्वी भाग में बोली जाती है। भरतपुरी कहाँ बोली जाती है, भरतपुर में बोली जाती है। ऐसे ही हमें इनके क्षेत्र भी बताए गए हैं, तो आप इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद में ब्रजभाषा का हम जो पढ़ रहे हैं, काव्य भाषा, काव्य का जो काव्य भाषा के रूप में ब्रजभाषा का विकास देख रहे हैं, तो हमने इसमें निम्न बातें सीख ली हैं। इसी के साथ हमने अष्टछाप कवि पढ़े, तो अष्टछाप कवियों को आपको इम्पोर्टेंट जो आपका है वो अष्टछाप कवि हैं, इनको ध्यान रखना है अष्टछाप के कवियों को, ठीक है। अष्टछाप के कवि भी आपको देखना है। इसी के साथ में अब हम जो पढ़ेंगे काव्य भाषा के रूप में ब्रजभाषा का हम विकास पढ़ रहे हैं। अब हम पढ़ेंगे, अभी हमने अवध भाषा और ब्रज भाषा का विकास पढ़ लिया है, अब खड़ी बोली का उदय और विकास नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।